कैसे हो गाइस आप सब लोग और विलकम बाक टियूर ओन चैनल दोस्तों आज की मार्केट बहुत अच्छी मार्केट रही हमने देखा था कि ऊपर मार्केट खुली थी उसके बाद थोड़े सी नीचे डाउन साइड आई और उसके बाद एक और अच्छी रिकावरी आई और आने के बाद अपने कुछ जो मेजर रिजिस्टेंस लेवल्स थे उसको ब्रेक करके ऊपर क्लोजें करने में कामियाब रही है तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है हम यह नहीं मान के चल रहे हैं कि अब मार्केट ऊपर ही जाएगी मार्केट अब थोड़ा सा एक फॉल आ चुकी है उससे हमें समझेंगे कि मार्केट रिट्रेश्मेंट लेगी और वहां पर फिर हमें एक शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी को मान के चलेंगे अब वह क्या है गाईज वह मैं आप लोगों को बता देता हूं उससे पहले आज हम लोगों ने जो ट्रेड लिय जो आज हमने इंट्राडे मार्केट पे जो भी शेयर बाय करें जो सेल करें वो कि परफॉर्मेंस कैसी रहिए वो आप लोगों के साथ शेयर करेंगे क्योंकि हमने अपनी कल की यूट्यूब वीडियो पे आप लोगों को बताया था क्या खरीदना है क्या बेचना है और स्टॉप लॉज दिखरा होगा, टागेट से हो गए, अदानी पोर्ट बाय करनी की सला दीती है, अदानी पोर्ट गाईस, 318 पे खोला था और 311 तक गया था, तो वहाँ पर आप लोग समझ सकते हैं, जब मैंने आप लोगों को 320 की उपर बाय करनी की सला दीती, तो हमारा मैं तो कोई ट्रेडी नी बना, पर जब उसके बाद 12 बजे के असपास यह 320 रोपे के उपर गया, तब हमारी बाय पोजीशन बनी और 324 का टारगेट हिट हो गया, इंदोसंट बैंक आप लोगों को बोला था कि गाईस, इसको बेच का चली एक ही शेर था, और इतनी पे यह वाला शेर था, जो नीचे था, 366 की इंट्री प्राइस थी, 365 का टारगेट था, 355 का टारगेट अचीव, UBL का टारगेट अचीव, बजाज ओटो, आप लोगों को कल मैंने बोला था कि पच्चिस सो में बाय करिये, पच्चिस सो पचास एक दो दिन में चले गया था, और आप लोगों को मैंने 23 रुपे में बोला था,ños बाय करेगा, 36 रुपे का है, 23 रुपीज में आप लोगों को बाय करने की शला दी थी, 36 रुपीज का टारगेट था, और वो भी हमारा टारगेट अचीव हो गया, तो ऑराउँड-अराउड अगर हम इस पे बा quantities buy करने चाहिए तो मैं आप लोगों से बोलूँगा आप मिनीमम 100 quantity buy करके अच्छे ले करिए जो भी आपको entry price दिया जा रहा है वो उन stocks में आप entry कर लिया करिए यह नहीं कि आप एक stock में entry ले रहे हैं और 4 stock को भूल जा रहे हैं आपको जो भी calls provide होती है आप सारे stocks में इंट्री लीजिए अगर आपको entry price पर वो stock मिल रहा है तो minimum stock quantity से start करिए और जो भी आप लोग extend कर सकते हैं वो आप लोग की उपर आपकी investment की उपर depend है और guys मैं आप लोगों को यहाँ पर trade लेने के लिए initiate नहीं कर रहा हूँ बट अगर आप लोग trade लेते भी हैं तो cautious के साथ लीजेगा और अगर आप लोगों को trade में फायदा नुकसान होता है तो हमें जूरू बताएगा आज हमें whatsapp पे एक viewer ने जो हमारी YouTube वीडियो देखते हैं उनका एक message आया और उन्हेंने का कि हमने हमारे ACC के एक call option को buy करा है और उसे फायदा हुआ है so उसने 2900 का around ACC के call option के तुरू शायद profit कमाया था अगर मैं दिखाता हूँ आप लोगों को तो उसका नाम अगर मैं बात करना चाहूँ तो अभिनफ जी है अभिनफ जी ने आप OCC को call option बाय करा था अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो मुझे comment section में बताईएगा अपना नाम की आपने हमें बात करा था so guys हम बढ़ते next की तरफ और कल का market तो guys बहुत जादा अच्छा रहने वाला तो जरूर देखेगा और आज हमार ने अपने clients को जो particular बहुत अच्छा trade दिये थे और उसके थ्रून लोगों को बहुत जादा profit हुआ है so वो भी आप लोगों के साथ share करा जाएगा अब guys आप लोग मेरे पास एक comment section में queries और आ रही है कि आप telegram channel पे हमें बताया करिए कि किस तरीके से live market पे trade लेना चाहिए guys आप लोगों को पता होगा कि मेरा खुद का एक अभी जो मैं course लोगों पढ़ा रहा था एक वो चल रहा था plus मैं अभी खुद study कर रहा हूं और मेरी भी life classes चल रही है अभी जो market के बीच में हमारी 9 बजे ही मेरी classes start हो जाती है और वो 5 बजे तक शाम के चलती है तो मेरी guys 3-4 classes होती है तो उस बीच में मैं आप लोगों को नहीं बता पाता telegram channel पर ना मैं आधा active रह पाता हो हूँ मैं जो active रह पाता हूँ सिर्फ मेरे clients हैं जो जनलोगा ने paid service ले रहिए उन लोगों के साहते झाखव रहा हूँ मैं जेनरली खुद भी जाधा trade नहीं ले पाता हूँ उन लोगों को provide कराने के चक्क्र वें यह मेरी classes अभी चल रही है तो मैं ज्यादा intraday live market में active नहीं रह पाता बट मैं आप लोग try करने की क्या कोशिश कर रहा हूं कि जब market बंद होने वाले होगी 3-15 के आसपास मैं आप लोगों को उसी time BTST calls भी provide करा दूँगा जो मैं आप लोगों को YouTube पे देता हूं तो आप लोग पहले ही एक दिन पहले ही market में पैसा लगा पाएं और वो trade को ले पाएं तो उसी के लिए आप channel पे join हो सकते हैं जो मैं telegram channel का link नीचे दे दूँगा या फिर आपको यहां दिख रहा होगा हमारे telegram channel पे जाके अगर आप first investment को search करेंगे तो आपको वो दिख जाएगा 650 के around subscribers अभी join है तो जित्ते हो सकते हैं जो लोग भी वीडियो से regular देख रहे हैं 2000 लोग minimum मैं देखता हूं वीडियो से यहां पर देख लेते हैं तो मैं उन लोगों को कहूंगा और flag and pole का breakout देने के बाद हमने देखा नीचे आई है सस्तेन करा फिर दुबारा एक bounce करके pullback देखे ऊपर की तरफ closing दिया 8.75, 8.84 तक के targets हम expect कर सकते हैं गोदरिच properties गोदरिच properties buy करने की चला दी जाएगे अगर मैं इस पर देखता हूं daily chart तो मुझे देखने को मिलता है कि 5 दिन guys एक 5 दिन ये एक consolidation zone के अंदर ही था एक consolidate कर रहा था जो कि around 592, 593 के आसपास के levels है तो अगर आपको कल वाई इंटरिच में मिलता है तो भी buy opportunity आप बना सकते हैं या अगर आप कल आप लोगों को positive ही मिलता है तो भी buy बनाएगे 601, 607 तक के targets हमें expect कर सकते हैं गोदरिच properties के अंदर CESC, CESC buy करने की सला दी जाएगी guys, sorry sell करने की सला दी जाएगी इसने अपना एक हमान के चले की एक channel के अंदर trade कर रहा था और channel का जब इसने breakdown दिया तो हमने देखा था बहुत lower levels देखने को मिलेते उसके बाद दुबारा यह pull back कर रहा है अपने channel के resistance की तरफ और वहां से अब दुबारा हम देख रहे हैं कि retest करने के बाद एक reversal आया है नीचे की तरफ, so clearly short है 576 का नीचे आपको short करना है 572, 565 तक के targets हम expect कर सकते हैं CESC के अंदर guys those talks और nifty bank nifty को बताने से पहले मैं आप लोगों को अपने whatsapp group पे लेकर चले जाता हूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आज हमारी today calls थी जो हम लोग ने provide कर रहे थी गोदरे जिन properties हम लोगों ने provide कर रहे थी 591, 595 तक के targets थे 587 पे हम लोगों ने आप लोगों को provide कर रहा था तो जिसके targets हमारे clients के लिए अचीव हो गय थे BTST calls भी अपने लोगों को provide करा दी थी Lupin बाय करवा चुके हैं Godrich properties बाय करवा चुके हैं और Torrent Pharma जो हम लोगों ने पच्छे सो रुपे में अपने clients को और अगर आप लोग हमारे online batch में जो हम लोगों ने online batch start करा था training batch और उसमें जो 20-25 members थे उन लोगों को भी पता होगा कि मैंने आप लोगों को Torrent Pharma भी दिखाया था कि उसमें एक bullish peanut pattern बना था जब हमने आप लोगों को peanut pattern बताया था कि कैसे trade करा जाता है और क्या होता है वो तो हमने आप लोगों को बताया था कि पच्छे सो रुपे में ज़रूर बाय करिएगा 2700 का minimum target है जो दिखा सकता है और आज यह 2600 रुपे तक का high mark आया है guys so अभी इस पे particular stock पर मैं video बनाना चाहूंगा अगर यह कल dip देता है तो भी हम इसे buy करने की कोशिश करेंगे इसमें multiple patterns का breakout देखने को मिला है pinnate pattern का breakout देखने को मिला symmetrical triangle का breakout देखने को मिला और bullish flag pattern का तीन patterns का इसमें breakout देखने को मिला guys और higher levels है minimum 2700 रुपे का level है so अगर आप हमारे साथ जोड़े हैं तो हम आप लोगों को ऐसी ही चीज़े provide करा पाएंगे bank nifty का हमने यहां पर sorry nifty के हम लोगों ने इन लोगों को call भी बुराइवाइट करा रखी है और यह सारे हमारे btst हैं तो यह जब कल market खुलती है तो इन लोगों के targets जो हैं वो अचीव हो चुके होते है इन लोगों को market में नए calls प्रोवाइट कराते हैं तो इस तरीके से हम अपने clients लोगों को calls प्रोवाइट कराते हैं हम बढ़ते हैं दुबारा अपनी presentation के थूरू तो fourth जो आप लोगों buy करके चलना है वो आरिवियल bank है buy करके चलिए 113.2 की उपर hold करता है buy कर ये 115.5 119 तक के targets हम अरिवियल bank अंदर भी achieve कर सकते हैं IRCTC नीचे आया 5% का दुबारा अज अपर circuit लगा आया तो हम expect कर सकते हैं कि कल भी एक अपर circuit लगा सकता है शुरुबात में नीचे खुलने के बाद तो buy कर ये 13.37 की उपर buy करना है 13.49 13.76 तक के target हम expect कर सकते हैं Nifty आप Nifty के आगे देख रहे हुए 9065 तो इसकी closing है buy करने की सला दी जाएगी अगर ये guys 9040 को आदा घंटा कल market में hold करता है शुरुवात पे अगर कल ये शुरुवात में नीचे जाता भी है तो भी आप लोगों को में tip में buy करने की सला दूँगा जो की 850 का level 8950 और 9000 and 50 ये जो 100 point की range है इस 100 point की range में अगर आप Nifty को कल buy कर सकते हैं तो buy करिएगा stop loss आप लोगों को maintain करना होगा 8900 का बट अगर आप लोगों को नहीं मिलता इत्ता नीचे और अगर आप लोगों को 9040 के आसपास मिलता हो अगर स्क्यूपर hold करता है सस्तेन करता है तो buy करिएगा कल intraday target जो मैं expect करके चल रहा हूं वह है 91 20 91 60 का क्योंकि इसमे प्रेकाउट है जो इसका पहला support था जो इसको तोडने के बाद resistance को break कर चुका है तो best clearly buy है अगर यह 90 40 के उपर hold कर जाता है bank nifty को buy करके चलिए guys 17 840 की closing है यहाँ पर आप देख सकते है 17 840 की closing है 17700 का इसने breakout दिया 17700 का आप ब्रेकाउट दे चुका है अगर यह कल आप लोगों को 17700 के आसपास भी मिलता डिप देता भी है तो भी buy करके चलिए मेरे को लगता है 18,000 तक के level सी कल intraday में दिखा सकता है option strategy कौन सी है तो nifty की 21st में की 9,000 की call option को buy करके चलना है जो की 106 रुपे में मिल रही है target 131 155 तक हम targets expect कर सकते है stop loss आपको 65 रुपीज का maintain करके रखना पड़ेगा guys यहाँ पर मैं आप लोगों को एक torrent pharma की option call provide कराने वाला था but जो मैंने अपने clients को provide कराई थी but मेरे को नही 10-20 रुपे उपर चली जाएगी option call और हम आप लोगों को नहीं दे पाएंगे तो यहाँ पर अगर कल torrent pharma नीचे आता है और अगर वो option call जो 2500 रुपे की option call है 2600 रुपे की option call अगर आप लोगों को दुबारा 45 रुपीज के around मिलती है तो भी आप अपनी position को बना सकते है वो 59 पे close कर चुकिया 45 रुपीज की call दे रखी अभी तो guys ध्यान से trade करिएगा इसलिए मैं आप लोगों को provide नहीं करवा पाया so कोई भी question हो कोई भी doubt हो comment section में हमसे आप पूछ सकते हैं आप लोगों को सब लोगों को reply दिया जाएगा so इसी के साथ मैं video को wind up करता हूँ guys video को like करिएगा जो भी यहाँ पर सब viewers मेरी video को देख रहा है please आप लोग like जरूर करा करिए उसी से मुझे motivation मिलती है कि मैं आप लोगों के दुबारा ये videos को बना सको so मैं expect करके चल रहा हूँ कि यहाँ पर मैं कम से गम 500 likes तो expect करके चल रहा हूँ क्योंकि guys मैं देखता हूँ तो minimum 2000 लोग देखते हैं तो अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं कल से आप लोगों के लिए यह video बना रहा हूँ और आप लोगों के लिए दुबारा option calls लेकर आऊं तो मुझे एक अस video में 500 minimum likes चाहिए ही चाहिए guys comment section में कोई भी doubts हो तो जरूर पूछेगा इसी के साथ मैं शिवांज बसी इन video को wind up करता हूँ मिलता हूँ आपसे का लगल वीडियो पर